Hello friends, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है EduKativ. और आज हम पढ़ने वाले हैं सेकंड क्लास का ईवीएस का सेकंड चैप्टर जिसका नाम है inside our body. In our body there are two types of body organs, that is external body organs and internal body organs. In the last lesson we learned about different body parts. We can see all of them with our eyes, but there are some body parts which we cannot see. They are inside the body. In this chapter we will learn about internal body organs. Last chapter में हमने डिफरेंट बॉडी पार्ट्स के बारे में पढ़ा था जिनको कि हम अपनी आँखों से देख सकते हैं, जैसे कि आईज, नोज़, ईयर्स। लेकिन कुछ ऐसे बॉडी पार्ट्स भी होते हैं जिन्हें हम अपनी आँखों से नहीं देख सकते क्योंकि वो हमारी बॉडी के अंदर होते हैं और उन बॉडी पार्ट को हम कहते हैं internal body organs. तो जो हमारे आँखों से देखे जा सकते हैं, हमारे शरीर के बाहर होते हैं, उन्हें हम कहते हैं एक्सटर्नल बॉडी ऑर्गन्स, और जिनको हम देख नहीं सकते उन्हें कहते हैं internal body organs. इस चैप्टर में हमें internal body organs के बारे में पढ़ना है, लेकिन इनको पढ़ने से पहले चलिए हम सबसे पहले एक्सटर्नल बॉडी ऑर्गन्स और internal body organs की डेफिनेशन को एक बार अच्छे से समझ लेते हैं। यहाँ पर दो डेफिनेशंस दी गई हुई हैं। सबसे पहले है एक्सटर्नल ऑर्गन्स की। They are defined as the organs which are located outside the body, that is ears, eyes, nose etcetera. तो एक्सटर्नल ऑर्गन्स को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि वे ऑर्गन्स जो हमारी बॉडी के बाहर होते हैं, जैसे कि आईज, ईयर्स, नोज़ आदि, और जिनको हम अपनी आँखों से देख सकते हैं। Next is internal organs. They are defined as the organs which are located inside the body. Internal body organs वे ऑर्गन्स हैं जो हमारी बॉडी के अंदर होते हैं, जैसे कि Brain, leaver, Heart आदि। इस चैप्टर में हमें internal body organs के बारे में पढ़ना है। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Brain से। Inside the head is the brain. हमारा जो हेड है, जो हमें बाहर से अपना हेड दिखाई देता है, उसके अंदर होता है Brain, दिमाग। It is a thinking organ. हम सब जानते हैं कि दिमाग से क्या काम करते हैं, हम सोचने का काम करते हैं।
So it's it is the thinking organ. Our body does what our brain tell it to do. हमारी बॉडी वही करती है जो Brain उसको बताता है। Do you know how our brain works? क्या आप जानते हैं कि हमारा Brain काम कैसे करता है? The brain collects information from our surroundings and tells our body parts what to do. जो हमारा Brain है वो क्या करता है, सबसे पहले इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है हमारी सराउंडिंग से और हमारे बॉडी पार्ट्स को बताता है कि क्या करना है। यहाँ पे Brain की एक पिक्चर दिखाई दे रही है और साथ में यहाँ पर उसके फंक्शन भी मेंशन किए गए हैं। The brain control all the activities of our body. जितनी भी हमारी बॉडी की एक्टिविटीज़ होती हैं हमारा Brain उनको कंट्रोल करता है। It help us to think. किसमें हेल्प करता है ये हमारी? सोचने में। लर्न एंड रिमेंबर, सीखने में और याद करने में। तो बच्चों जो भी हम कुछ चीज़ सीखते हैं, सोचते हैं और याद रखते हैं, वो सब हम किसके हेल्प से कर पाते हैं? Brain की हेल्प से कर पाते हैं। लास्ट चैप्टर में हमने सेंस ऑर्गन्स के बारे में पढ़ा था। पढ़ा था ना बच्चों? कितने सेंस ऑर्गन्स होते हैं? Five. Eyes, ears, nose, tongue and skin. सबको याद होगा। ये सभी सेंस ऑर्गन मिलके Brain को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं और उसके बाद हमारा Brain हमारी बॉडी को बताता है कि क्या करना है। Our five sense organ tell the brain what is happening around us. हमारे जो फाइव सेंस ऑर्गन है वो हमारी बॉडी को बताती हैं कि हमारे चारों ओर क्या हो रहा है। Eyes tell the brain what they see. Eyes बताती हैं कि वे क्या देख रही हैं। जो जो हम अपने आसपास देखते हैं, जो जो हमारे चारों तरफ होता है, वो सब हमारे Brain को कौन बताता है? हमारी आईज बताती हैं। Ears tell it what they hear. और हमारे कान ये बताते हैं Brain को कि हमारे आसपास कौन से साउंड वो सुन रहे हैं। Nose tell it what it smell. Nose हमारा स्मेल के बारे में बताता है कि बैड स्मेल है या गुड स्मेल वो फील कर रहा है, और वो हमारी इंफॉर्मेशन कहाँ तक पहुँचती है? Brain तक।
Tongue tell it what it taste और टंग Brain को बताती है कि टेस्ट कैसा है किसी चीज़ का। जब भी हम कोई चीज़ खाते हैं, उसका टेस्ट बीटर है, स्वीट है या सॉर है, इसके बारे में कौन बताता है? हमारी टंग बताती है Brain को। Skin tell it what it feels और स्किन हमारी Brain को क्या इन्फॉर्मेशन देती है कि वह कैसा फील कर रही है, हॉट या कोल्ड कैसा फील कर रही है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देती है हमारी skin. The brain uses all this information and tell our body what to do. और हमारा Brain क्या करता है? इन सभी इंफॉर्मेशन को यूज़ करता है और हमारी बॉडी को कमांड देता है कि क्या करना है। इन सभी इंफॉर्मेशन के बाद हमारा Brain ही है जो हमारे बॉडी को कमांड करता है उसके या उसके अकॉर्डिंग काम करने के लिए। Now that we know what is inside our head, अब हम ये जान चुके हैं कि हेड के अंदर क्या होता है, brain. Let's learn what is inside our chest. तो अब हम क्या सीखेंगे कि चेस्ट के अंदर क्या है। Heart. तो अब हमें किसके बारे में पढ़ना है? Heart के बारे में। Inside the chest is the heart. Heart कहाँ पर है? चेस्ट के अंदर। The heart beats all the time. जो हमारा दिल है वो हर समय क्या करता रहता है? धड़कता रहता है। क्या करता रहता है? धड़कता रहता है। And pump blood to all part of the body. और सभी बॉडी पार्ट्स में ब्लड को पंप करता रहता है, पंप करके उसको सभी बॉडी पार्ट में पहुंचाता रहता है। इस पिक्चर को देखकर सभी बच्चों को बताना है कि ये किस चीज़ की पिक्चर है। ये है Heart की पिक्चर और यहाँ पर उसका फंक्शन भी दिया हुआ है। The heart pumps the blood to all the parts of body. हमारा Heart क्या करता है? हमारे सभी बॉडी पार्ट में ब्लड को पंप करता है। क्या आप बता सकते हो कि अब हम कौन से बॉडी ऑर्गन्स के बारे में पढ़ने वाले हैं? हम पढ़ने वाले हैं लंग्स के बारे में। A pair of lungs is present inside the chest. हमारी चेस्ट के अंदर एक पेयर के रूप में क्या प्रेजेंट होते हैं? लंग्स होते हैं। Right lung and left lung ये साथ में एक जोड़े के रूप में होते हैं, जिनमें से एक होता है राइट और एक होता है left lung. They are filled bags which help us to breathe. और ये हमें किस चीज़ में हेल्प करते हैं? सांस लेने में। लंग्स की हेल्प से ही हम सांस ले पाते हैं।
तो बच्चों।
बच्चों, क्या आप इस पिक्चर को पहचान सकते हैं?
जी हाँ, ये पिक्चर है लंग्स की और यहाँ पर हमें पिक्चर के साथ साथ इसके फंक्शन को भी फिर से बताया गया है। The lungs help us to breathe. Lungs किस में हेल्प करते हैं? सांस। बॉडी ऑर्गन है हमारा stomach.
नेक्स्ट लेने।
Where does the food we eat go? क्या आप जानते हैं बच्चों, जो हम खाना खाते हैं वो कहाँ जाता है? We eat food from the mouth. ये तो सभी जानते हैं कि हम खाना कहाँ से खाते हैं, माउथ से। And it goes into our belly. और ये हमारे कहाँ जाता है? पेट में जाता है। Inside the belly it is the stomach. और हमारा जो स्टमक है वो हमारी बेली के अंदर होता है। और इसका काम क्या है? It digest our food. इसका काम है हमारे जो फूड होता है उसको डाइजेस्ट करना। जो भी हम खाना खाते हैं उसको डाइजेस्ट करने का काम है स्टमक का। आप इस पिक्चर को ध्यान से देखिए और बताइए कि ये कौन से बॉडी ऑर्गन्स की पिक्चर है। ये है हमारे स्टमक की पिक्चर और नीचे इसका फंक्शन भी मेंशन किया है। The food that we eat gets digested in our stomach. जो भी फूड हम खाते हैं, जो भी खाना हम खाते हैं, वो डाइजेस्ट कहाँ होता है? हमारे स्टमक। चैप्टर को समझने के बाद चलिए एक एक्सरसाइज की हेल्प से ये जान लेते हैं कि आपको चैप्टर कितना समझ में आया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपको फाइव क्वेश्चंस दिए हुए हैं और हर क्वेश्चन के फोर फोर ऑप्शन दिए हुए हैं। जो भी ऑप्शन करेक्ट है उस पर आपको टिक करना है। Question A, which of the following body part are inside our body? इनमें से कौन सा बॉडी पार्ट हमारी बॉडी के अंदर है? Toes, waist, heart, shoulder. तो number one toes, number two waist, number four shoulder. ये सभी बॉडी पार्ट्स तो हमारी बॉडी के बाहर होते हैं और नंबर थ्री है Heart, ये होता है बॉडी के अंदर। Question B, which of the following is called the pumping organ of the body? हमने चैप्टर में पढ़ा था कि ब्लड को पंप करने का काम कौन सा ऑर्गन करता है? Number one lungs, number two brain, number three heart, number four stomach. कौन सा करता है बच्चों? Heart. Very good. Question C, brain collect information from.
Brain जो है हमारा इंफॉर्मेशन कहाँ कहाँ से कलेक्ट करता है? हमने पढ़ा था चैप्टर में कि जितने भी हमारे सेंस ऑर्गन हैं उन सभी से हमारी जो Brain है वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है। तो क्वेश्चन नंबर सी में फर्स्ट ऑप्शन क्या है? Eyes, second nose, third ears और फोर है ऑल ऑफ these. तो क्योंकि आईज भी हेल्प करती हैं, नोज़ भी और ईयर्स भी, तो इसका आंसर क्या आएगा? All of these. Question D, the food we eat goes from mouth to. जो खाना हम खाते हैं मुंह से वो कहाँ जाता है? हमने पढ़ा था कि जो खाना हम खाते हैं वो कहाँ जाता है? स्टमक में। Option one brain, option two hand, option three legs and option four stomach. तो क्या आएगा इसमें? Stomach. Question E, which of the following activities is done by lungs? इनमें से कौन सी एक्टिविटीज़ लंग्स के द्वारा की जाती हैं? Number one eating, number two seeing, number three hearing, number four breathing. हमने चैप्टर में पढ़ा था कि लंग क्या करते हैं, हमारी ब्रीदिंग में हेल्प करते हैं। तो इसका आंसर है नंबर वीडियो।
तो ये थी आज की।
और अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। अगर आप ये चाहते हैं कि किसी दूसरे टॉपिक पर मैं वीडियो लेकर आऊँ या किसी और सब्जेक्ट पर, तो इसके लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, जिससे कि मैं आपको नई नई वीडियो प्रोवाइड कर सकूँ। Thank you for watching my video. और लास्ट में यही कहूँगी कि घर पर रहिए और पढ़ते ज़रूर रहिए।